ओम नमो भगवते वासुदेवाय। भगवद्गीता अध्याय पंद्रह, पुरुषोत्तम योग, श्लोक संख्या दो। अधः च ऊर्ध्वं प्रसीता शाखा गुण प्रवृद्धा विषय प्रवाला अधः च मूलानि अनुसन्तानि कर्म अनुबंधिनी मनुष्यलोके। ट्रांसलेशन। इस वृक्ष की शाखाएं ऊपर तथा नीचे फैली हुई हैं, प्रकृति के तीन गुणों द्वारा पोषित हैं। इसकी टहनियां इंद्रिय विषय हैं। इस वृक्ष की जड़ें नीचे की ओर जाती हैं, जो मानव समाज के समा सकाम कर्मों से बधी हुई हैं। तो पहले श्लोक में भगवान ने बताया हुआ था कि एक शाश्वत वट वृक्ष है, अर्थात बरगद का पेड़ है, जिसकी शाखाएं जो है ऊपर की ओर हैं और जड़ें जो है ऊपर की ओर हैं, शाखाएं नीचे की ओर हैं और पत्तियां जो है वेदों के स्तोत्र हैं और जो इस वृक्ष को जानता है वही वेदों का ज्ञाता है। और इस बार अभी जो है बोल रहे हैं कि ये जो वृक्ष की जो शाखाएं ऊपर और नीचे फैली हुई हैं, एक तो उसका जड़ तो ऊपर है लेकिन उसकी शाखाएं जो है ऊपर और नीचे दोनों तरफ फैली हुई हैं और प्रकृति के तीन गुणों के द्वारा, रजोगुण, तमोगुण, सतोगुण के द्वारा जो है वो पोषित हैं। और इसकी जो टहनियां हैं वो इंद्रिय विषय हैं, जो कि इंद्रियों को भोग करने के लिए जो अट्रैक्ट करता है वो इंद्रिय विषय कहलाता है। तो वो, वो इंद्रिय विषय हैं। इस वृक्ष की जड़ें नीचे की ओर जाती हैं और समा, मानव समाज के सकाम कर्मों से बधी हुई हैं। मतलब कि जो इसकी जड़ हैं नीचे की ओर भी जाती हैं। तो कभी कभी क्या होता है कि जड़ें जो है शाखा की से निकलती हैं, बरगद की जड़ें, और फिर वो नीचे की तरफ जाती हैं। तो वो बात यहाँ पे भगवान बता रहे हैं जो है। तो देखते हैं कि प्रभुपाद जी इसके तात्पर्य में क्या बता रहे हैं। ये जो अश्वत्थ वृक्ष यहाँ पे जो बताया गया हुआ है, ये चारों दिशाओं में फैला हुआ है। मतलब ये नहीं कि एक जगह है, ये चतुर्दिशा में ही फैला हुआ है, चारों दिशाओं में ही। और इसका जो नीचे का भाग है, जीवों की विभिन्न योनियां हैं, अलग-अलग योनि में, और मनुष्य, घोड़े, पशु और कुत्ते, बिल्ली इत्यादि जो है हैं। ये सभी वृक्ष की जो शाखाएं हैं वो निचले भाग में स्थित हैं और ऊपरी भाग में जो है वो उच्च योनियाँ हैं, जैसे कि देवता हो गए, गंधर्व हो गए, और सबसे ऊपर जो है जहाँ पे ये जड़ है वहाँ पे ब्रह्मलोक है, वहाँ पे ब्रह्मा जी निवास करते हैं। और उसी प्रकार से ये जो वृक्ष के जो तीनों गुणों के द्वारा पोषित होता है, जैसे कि कोई कोई जल के अभाव में कहीं कहीं पे जो है बंजर भूमि होती है, वहाँ पे कुछ नहीं होता है। और फिर कहीं कहीं पे जो है भूखंड जहाँ पे जल रहता है वहाँ पे जो है काफ़ी फसल जो है लहलहाती है। तो उसी प्रकार से जब ये तीनों गुणों के द्वारा, अलग-अलग गुणों के द्वारा अलग-अलग ग्रह में जो है पोषित हैं, इसके अलावा जो है तीनों गुण जो है हर जगह पे कहीं कम और कहीं ज़्यादा है। तो ये भौतिक जगत यहाँ पे जो है तीनों गुण काफ़ी ज़्यादा हैं, तीनों की काफ़ी प्रधानता है यहाँ पे। इसी प्रकार जो है इन्हीं गुणों का जो है अनुपात कहीं आधा और कहीं ज़्यादा होता है, और वह उसी अनुपात के हिसाब से उस लोक में जो है उस तरह के जो है गुण के हिसाब से वैसी योनियाँ वहाँ पाई जाती हैं। जो इसकी टहनियाँ हैं वो इंद्रिय विषय हैं, जो हमारे इंद्रियों को, कानों को कुछ सुनने के लिए चाहिए प्रिय चीज़। ज़्यादातर तो हम लोग जो है उल्टे सीधे कामों में बिजी रहते हैं, तीन पाँच करना, इसकी वहाँ करना, और फिर कैसे धन कमाया जाए, कितनी जल्दी कमाया जाए, ये सब चीज़ों में जो है लगे रहते हैं। तो इस तरह की जो है विषय की बात हो रही है। विभिन्न गुणों के विकास से हम विभिन्न प्रकार की इंद्रियों का विकास करते हैं। कोई रजोगुण के हिसाब से, सतोगुण के हिसाब से, तमोगुण के हिसाब से वैसा शरीर भी उत्पन्न करते हैं। जैसे तमोगुण में है तो फिर वो सुअर का शरीर मिल सकता है, मनुष्य भी होते हुए भी वो सुअर के ही जैसा जिंदगी गुजारेगा। तो डिपेंड करता है, थोड़ा सुअर से बेहतर है तो फिर वो मनुष्य की योनि में आ सकता है, लेकिन वो उसके अंदर तमोगुण की प्रधानता है तो वो जानवर के ही जैसा बर्ताव करेगा। तो उसी हिसाब से वह भोगता है। कोई अगर मांसाहार करना चाहता है तो उसको मांसाहारी शरीर मिल जाता है और फिर उस तरह की योनि में वो चला जाता है। कोई जैसे कि सुअर है वो आ, विष्ठा खाता है तो फिर उसको उस तरह का ही शरीर मिल जाता है ताकि वो उसका आस्वादन कर सके जो है। तो उसी तरह से जो शाखाएं हैं वो इंद्रियां हैं अलग अलग, आँख, नाक, कान इत्यादि जो है अलग अलग शाखाएं इस वृक्ष की जो है टहनियाँ के साथ साथ शाखाएं शाखाएं भी हैं। और इसकी जो सहायक जड़ें हैं वो जो है राग और द्वेष। ये राग का मतलब कि किसी के साथ आसक्ति और द्वेष का मतलब कि जो है आ, किसी के साथ ईर्ष्या करना कि मुझे ये पसंद नहीं है, तो वो द्वेष कारण ही होता है।
तो राग और द्वेष ये दोनों ही हैं, जो विभिन्न प्रकार के कष्ट और इंद्रिय भोग के विभिन्न रूप हैं। कोई अच्छा लगता है तो इसका मतलब वो इंद्रिय भोग कर रहा है, बुरा लगता है तो फिर वो द्वेष से उत्पन्न हो रहा है। धर्म और अधर्म की प्रवृत्तियां भी इन्हीं जो गौण जड़ हैं, सहायक जड़ जो हैं, उसी से ही उत्पन्न हुई हैं मानी जाती हैं। क्यों? जो कि चारों दिशाओं में फैली हुई हैं। क्योंकि जैसा हमारे मन में आ, या हमारा जो शरीर बना हुआ है या जैसी प्रवृत्ति है, उसी के हिसाब से हम जो है अधर्म भी कर सकते हैं और धर्म भी कर सकते हैं। तो ये उसी सहायक जड़ के कारण ही है। और जो वास्तविक जड़ है वो ब्रह्मलोक में है, लेकिन इसकी जो अन्य जड़ें हैं वो इस मृत्यु लोक में भी हैं। और जब मनुष्य उच्च लोकों में पुण्य कर्म के फल के भोग चुकता है तो वह इस धरा पर उतरता है। कोई उच्च लोक पे गया, जैसे कि आपने पैसा कमाया और उसके बाद तो फिर कुछ समय के लिए अर्न किया और फिर आप चले गए एंजॉय करने के लिए, और जब आप एंजॉय करने के लिए गए तो वहाँ आपका पैसा ख़त्म हो गया, तो वापस आपको आना पड़ेगा। तो सेम उसी तरह से कोई अगर पुण्य कर्म कर रहा है तो वो उच्च लोक में जाएगा और जैसे ही पुण्य कर्म क्षीण होगा, खत्म होगा, वैसे ही वह नीचे के लोक में इस धरा पर जो है भेज दिया जाएगा। तो इसकी उन्नति जो है सकाम कर्मों के द्वारा ही नवीनीकरण होता रहता है। इसका मतलब कि वो जैसा सकाम कर्म करता है उस हिसाब से वो कुछ पाता है, अच्छा करेगा तो अच्छा, बुरा करेगा तो बुरा। तो इनका फल वो उच्च लोक में या फिर निम्न लोक में, उच्च शरीर में या निम्न शरीर में जा कर के भुगतता रहता है। तो इस तरह से ये जो है साइकिल चलती रहती है और यह मनुष्य लोक जो है कर्म क्षेत्र माना जाता है। तो अब जो इसकी लास्ट टाइम हम लोगों ने डिस्कस किया कि इसकी कैसे इसको जो है यहाँ से निकला जाए, इस वृक्ष से जो है कि जो कि उसकी शाखा जो है नीचे की तरफ है, जड़ जो है ऊपर है, तो इससे निकलने के लिए हमें जो है ज्ञान के द्वारा उसका शार्पनर लगा करके वैराग्य की कुल्हाड़ी से इसके एक एक शाखाओं को जब हम काटेंगे, किसके निर्देशन में? गुरु, साधु और शास्त्र के निर्देशन में, तब हम जो है उसके ओरिजिनल रूट तक पहुंच सकते हैं। और उसके बाद तो फिर वहां से फिर हम उसको कट करके जो है जो मेन जो है जिसकी परछाई आ रही है वट वृक्ष की, अगर पानी के किनारे पे है तो उसकी जो छाया दिखती है वो नीचे की तरफ पानी में दिखती है, और जो वास्तविक जो पेड़ है वो जो है ऊपर रहता है। तो फिर जब हम ऐसे छाया दिख रहा है इस तरह से अगर देखा जाए तो ये मान लीजिए कि ये छाया है, तो इसको अगर हम काट करके जाएंगे तो वो ओरिजिनल पेड़ में जा सकते हैं। तो यहाँ हम अगर पहुंच जा रहे हैं तो ये ज्ञान की आम, धार लगा करके और वैराग्य की कुल्हाड़ी से इसको काट करके हम इन जन्म मृत्यु के चक्कर से निकल सकते हैं। अब सवाल ये आएगा कि इसको कैसे किया जाए। तो चैतन्य चरितामृत में एक श्लोक आता है मध्य लीला में, जिसमें बताया गया सत्रहवें अध्याय के 136 में, अतः श्री कृष्ण नाम आदि न भावेद ग्राह्यम इंद्रिय सेवन मुखे ही जिह्वादो स्वयं एव स्फूर्ति आदह। मतलब कि जो हमारी जो भौतिक कंडीशन में जो हमारी इंद्रियां हैं वह जो है भगवान के नाम धाम गुण रूप लीला की महिमा का बखान बिल्कुल ही नहीं कर सकती हैं। लेकिन जब बद्ध जीव हम जैसे पतित आत्माएं जो है कैसे भगवान के भक्ति में लग सकती हैं जिससे कि हमारे अंदर ज्ञान उत्पन्न हो और वैराग्य भी आए, जो है उसको कृष्ण भावनामृत बोला जाता है। ये जब हम जिह्वा के द्वारा जिह्वा के द्वारा जब हम भगवान के नाम का जप करेंगे और भगवान के प्रसाद को खाएंगे, उनको भोग लगा करके, विष्णु को भोग लगा करके विष्णु का प्रसाद खाएंगे, तो इस तरह से हमारी जो है जिह्वा जो है वो शुद्ध होती है और फिर धीरे धीरे हमारे अंदर जो है भगवान की भक्ति जो है उत्पन्न होती है और फिर हम भगवान के नाम धाम गुण रूप महिमा इन सब की लीला का बखान कर भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। तो ये जो है हमें स्टार्ट होता करना है भगवान के नाम के जप के द्वारा। Hare krishna Hare krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो हमें भगवान के नाम के जप के द्वारा ही स्टार्ट करना है। कलयुग के लिए यही युग धर्म है, इसको ही देने के लिए भगवान कृष्ण स्वयं चैतन्य महाप्रभु के रूप में अपीयर हुए और उन्होंने जो है इसको युग धर्म के रूप में स्थापना किया और इसे महामंत्र बोला जाता है। महामंत्र क्यों बोला जाता है? क्योंकि यह कभी भी किसी भी वक्त किसी भी कंडीशन में, दिन हो रात हो, शुभ मुहूर्त हो या अशुभ मुहूर्त हो, इससे कोई लेना देना नहीं है। इस नाम का जप जो है कभी भी किया जा सकता है और उससे ही हमें मुक्ति मिलने वाली है। कलो न अस्ति कलो न अस्ति कलो न अस्ति गतिर अन्यथा हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम।
तो कलयुग में जन्म, मृत्यु, बुढ़ापा और बीमारी से छुटकारा पाना है, इसके चक्कर से निकलना है तो हमें भगवान हरि के नाम का जप करना है। तो ये तो मुक्ति देगा ही देगा, लेकिन भगवान के प्रति भगवत प्रेम भी उत्पन्न करता है ये भगवान के नाम का जप। तो chant and be happy. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. इस तरह से हम जो है भगवान के पास जा सकते हैं। इस जो शाश्वत जो वट वृक्ष है इसको काट करके इस भौतिक जगत से हम निकल करके वास्तविक अपने घर, शाश्वत अपने धाम को, भगवत धाम को जा सकते हैं इसी भगवान के नाम के द्वारा। तो पुरुषोत्तम मंत्र चल रहा है। आप सभी लोगों को बहुत सारी शुभकामनाएं और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसको शेयर करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। हरे कृष्णा।